हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का टी एस एजूकेशन सेंटर में फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम जानेंगे संबिधान से संबंदित कुछ महतोपूड जानकारियां जो आपके आने वाले सभी प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए महतोपूड होने वाला है तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें दोस्तो भारतिय संबिधान सभा की ओर से 26 नोंबर 1909 को भारत का संबिधान पारित हुआ और 26 जनवरी 1950 को प्रभावी हुआ भारत का संबिधान विश्व के किसी भी गड़तांत्रिक देश का सबसे लंबा लिखित संबिधान है भारतिय संबिधान में वर्तमान समय में 465 अनुचेद, 12 अनुसूचिया और इन्हे 22 भागों में भी भाजित किया गया है। आईए जानते हैं हमारे संबिधान से जुड़े कुछ रोचक तथ्य। पहला है बाबा साहब डाक्टर भीमराव अंबेडकर को भारत का संबिधान निर्माता कहा जाता है वे संबिधान मसौदा समीती के अध्यक्ष थे। दूसरा अंबेडकर को संबिधान का फाइनल ड्राफ्ट तयार करने में दो साल 11 महिने और 18 दिन का समय लगा था। तीसरा पूरे देश में 26 नौवंबर को संबिधान दिवस के तोर पर मनाया जाता है। चोथा देश का सरवच्च कानून हमारा संबिधान 26 नौवंबर 1949 में अंगीकार किया गया था। पाचवां संबिधान सभा पर अनुमानित खर्च लगभग एक करोड रुपए आया था। चाठवां मसोदा लिखने वाली समीती ने संबिधान हिंदी अंग्रेजी में हाथ से लिखकर कैली ग्राफ किया था। और इसमें कोई टाइपिंग या प्रिंटिंग सामिल नहीं थी। साथवां संबिधान सभा के सदस्य भारत के राजियों की सभाओ के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा चूने गए थे। पंडित जौहरलाल नहरू, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, डॉक्टर राजेंदर परसाद, सरदार वल्लव भाई पतेल, मौलाना अबुलकलाम आजाद आदी इस सभा में प्रमुख सदस्य थे। आठवा, 11 दिसंबर 1946 को संभिधान सभा की वैठक में डॉक्टर राजेंदर पसाद को अस्थाई अध्यक्ष चूना गया था, जो अंत तक इस पद पर वने रहे। नौवा, इसमें अब 465 अनुच्छेद तथा 12 अनुसूचिया और ये 22 भागों में विभाजित है, इसके निर्माड के समय मूल संभिधान में 395 अनुच्छेद जो 22 भागों में विभाजित थे, इसमें कुल 8 अनुसूचिया थी। दस्वा, संभिधान की धारा 74 एक में यह विवस्था की गई है, कि राष्टपती की सहायता को मंत्री परिसद होगी, जिसका प्रमुख पीयम होंगे। इग्याराहमा, संभिधान में प्रशासन या सरकार के अधिकार उसके करतब्य और नागरिकों के अधिकार को विस्तार से बताया गया है। 12. संबिधान में सरकार के संसदिय स्वरूप की विवस्था की गई है, जिसकी संरचना कतिपए एकात्मक विशिष्टताओं सहीत संघी हो, केंद्रिय कार्य पालिका का संबिधानिक प्रमुख राष्ट पती होते हैं 13. भारत की संबिधान सभा का चुनाव भारतिय संबिधान की रचना के लिए किया गया था, ग्रेट ब्रिटेन से स्वतंत्र होने के बाद संबिधान सभा के सदस्य ही प्रथम संसद के सदस्य बने 14. केबिनेट मीसं की संस्तूतियों के आधार पर भारतिय संबिधान का निर्माड करने वाली संबिधान सभा का गठन जुलाई 1946 इस्वी में किया गया था 15. संबिधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या 389 निश्चित की गई थी जिन में 292 वरीटिस प्रांतों के प्रतिनी दी, 4 चीफ कमिस्नर छेत्रों के प्रतिनी दी, एवं 93 देशी रियासतों के प्रतिनी दी थे 16. हैदराबाद एक ऐसी रियासत थी जिसके प्रतिनी दी सम्विधान सभा में सम्मिलित नहीं हुए थे 17. सम्विधान के प्रारूप पर कुल 114 दिन बहस हुई थी 18. सम्विधान के कुछ अनुच्छेदों में से 15 अनुच्छेद यानि अनुच्छेद 5, 6, 7, 8, 9 और 60, 324, 366, 366, 372, 388, 391, 392 और अनुच्छेद 393 को 26 नुवंबर 1949 को ही कर दिया गया था जबकि सेश अनुच्छेदों को 26 जन्वर 1950 इस वी को लागू किया गया 19. समाजवादी सब्द सम्विधान के 1976 में हुए 42 सम्विधान संसोधन अधिनियम द्वारा प्रस्तावना में जोड़ा गया था दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें थावरा थावरी झाल को ठानल को चैनल को सब्सक्राइब करके दोकावना झाल जरूर् सब्कावरम को भीडियो